जल्दी से जुड़ेंगे ज़बरदस्त सेशन के साथ, जल्दी से जुड़ेंगे सभी लोग आज के ज़बरदस्त सेशन के साथ। तो कल की जिन्होंने वीडियो नहीं देखी हुई है, आज जाकर वीडियो जरूर देख लीजिए। कल जो है हिमाचल प्रदेश के टेम्पल्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हमने दे दी है। जो भी इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं, कहाँ पर स्थित हैं, उनको किस नाम से जाना जाता है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी उस वीडियो में। तो टेम्पल्स वाली वीडियो जिसने नहीं देखी, हमारी प्लेलिस्ट पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। पहले भी हमने प्रिपरेशन करवा कर काफ़ी वीडियो जो है वो पहले भी डाली हुई हैं, जिसने नहीं देखी वीडियोज़ को देखते जाइए, क्वेश्चंस का आंसर देते जाइए। तो स्वामी विवेकानंद जी का एक महत्वपूर्ण कोर्स जो है वो हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं, उनके विचार जो है वो हम आपके साथ साझा करेंगे। उन्होंने कहा हुआ है कि ज्ञान धन से उत्तम है, क्योंकि धन की तुम्हें रक्षा करनी पड़ती है, मगर ज्ञान तुम्हारी रक्षा करता है। ठीक है, तो काफ़ी इसी विचार के साथ आज का ज़बरदस्त सेशन स्टार्ट करते हैं। बाकी नए हो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। काफ़ी मेहनत से वीडियो हम लेकर आए हुए हैं। स्टैटिक जीके कवर किया जाएगा कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व में कौन स्थित है, दक्षिण में कौन स्थित है, अ, इसी के बारे में जो है डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। चलिए बिना वक्त ज़ाया किए हुए जल्दी से आज का अपडेट जो है वो शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों सभी सहयोग देंगे हमारा, कॉपी पेन लेकर आप सभी बैठ जाइए। जो जो भी नोट्स आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं इनको जो है वो आप लिख सकते हो, और बाद में या फिर आप दो काम कर सकते हो, यहाँ पर या तो लिख लीजिए अभी, या फिर बाद में आप वीडियो को देख सकते हो एक बार फिर से रिपीट करके। ठीक है, उस टाइम जब आप जल्दी जल्दी से रिवीजन कर रहे होंगे उस टाइम भी इसे देख सकते हो। सुन लीजिए, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर तो यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिख रहा होगा, सभी सुन लीजिए। आपके मन में अगर एक बार आपने सुन लिया तो आपको वो हमेशा ही याद रहेगा, अगर आपके माइंड में वो टच कर गया। सबसे पहले हिमाचल प्रदेश की समुद्र तल से कितनी ऊंचाई है, तो आपको वहाँ पर अगर ऑप्शन आएंगे तो 350 से 7000 मीटर आप लिख देना। ठीक है, ये ऑप्शन होंगे आपके, तो वहाँ पर आप इसका राइट आंसर लिख देना। इसी के साथ हिमाचल प्रदेश के डैश जिला को जम्मू कश्मीर राज्य की सीमाएं स्पर्श करती हैं, क्योंकि आज हमारा थोड़ा सा स्टैटिक जीके के ऊपर जो है वो वीडियो लगी हुई है। इसमें आपको कौन सी सीमाएं स्पर्श करती हैं हिमाचल प्रदेश में, किस तरह मतलब पड़ोसी देश हैं, पड़ोसी स्थान है, कौन से दक्षिण में है, कौन से पूर्व में है, वो आपको बताया जाएगा। तो चंबा जिले की, हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले की जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य की सीमाएं स्पर्श करती हैं, चंबा जिले की। फिर तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पर, हिमाचल प्रदेश में उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो उत्तर में आपने बताना है हिमाचल प्रदेश। अगर आपका मैप देखोगे आप तो उसमें आपने बताना है कि हिमाचल प्रदेश के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है, तो जम्मू कश्मीर इसका भी राइट आंसर आ जाएगा आपका। J and K is the right answer. आपके उत्तर में जो है वो जम्मू कश्मीर उपस्थित है। फिर यहाँ पर क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के किसी भी प्रकार से पूछ सकता है, तो हम सभी प्रकार के क्वेश्चन जो है वो आपको दे रहे हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन सा राज्य जम्मू कश्मीर का दक्षिणी पड़ोसी है, दक्षिणी पड़ोसी है, तो वो आ जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश। अगर उत्तर में अगर पूछा जाएगा कि हिमाचल प्रदेश के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है, तो जे एंड के, और जम्मू कश्मीर के दक्षिण में कौन स्थित है, आ जाएगा हिमाचल प्रदेश, उसका उल्टा हो जाएगा।
फिर यहाँ पर कितने राज्य और केंद्र शासित क्षेत्र हैं जिनकी सीमा हिमाचल प्रदेश के साथ जुड़ी हुई है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका पाँच। पाँच आपके केंद्र शासित क्षेत्र हैं और राज्य हैं। एक आपका जम्मू आ जाएगा, पंजाब वगैरह आ जाएंगे, बाकी और भी मेरे हिसाब से हैं वो आपके आ जाएंगे राज्य जो आपके जो है वो हिमाचल प्रदेश के साथ सटे हुए हैं। फिर हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर के डैश में स्थित है। तो जम्मू कश्मीर का यहाँ पर ज़्यादा इन्होंने चर्चा की हुई है, तो जम्मू कश्मीर के दक्षिण में स्थित है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर के दक्षिण में स्थित है, ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश के दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है। उत्तर में आपसे पूछा गया था तो आ गया आपका जम्मू कश्मीर, दक्षिण में पूछेंगे आ जाएगा आपका हरियाणा, ठीक है। दक्षिण में पूछेंगे आ जाएगा आपका हरियाणा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर हिमाचल के पूर्व में कौन सा सीमावर्ती जो है वो राष्ट्र है? जहाँ पर अब राष्ट्र पूछा हुआ है, जहाँ पर अब राज्य नहीं पूछा हुआ है हिमाचल प्रदेश के, अब ऑल इंडिया चला हुआ है। तो ऑल इंडिया में आपका जो है वो पूर्व में चीन तिब्बत जो वो आ जाएगा। अब देख रहे होंगे नक्शा, अगर आपने देखा होगा तो इस प्रकार से नक्शा जो आपका होता है, तो यहाँ पर आपका अगर हिमाचल प्रदेश है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर चीन तिब्बत जो है वो आपका होता है। फिर यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन आपका आता है कि हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला सबसे ज़्यादा जिलों से सीमा बनाता है। एक ऐसा जिला बनाना बताना है आप सभी ने, एक ऐसा जिला है आपका वो बाकी सभी जिलों से काफ़ी ज़्यादा जो है वो आ, सीमा बनाता है, तो वो आ जाएगा आपका मंडी। मंडी जिला सबसे ज़्यादा जिलों से सीमा बनाता है आपकी, ये ध्यान रखना, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आपकी जीके में आ सकते हैं। फिर हिमाचल प्रदेश कितने देशांतर पर स्थित है, तो यहाँ पर आपका आ गया क्वेश्चन वही नॉर्थ पोल साउथ पोल वाला, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आ जाएगा पचहत्तर डिग्री सैंतालीस से और उनासी डिग्री जो है चार पूर्व, ये आपके अक्षांत होते हैं, देशांतर होते हैं। लिख देना आप वहाँ पर राइट आंसर आए, आएगा आपका, ऑप्शन आएगा आपका, तो लिख देना आप पचहत्तर डिग्री सैंतालीस से और उनासी डिग्री चार पूर्व से। फिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा पंजाब के रोपड़ जिले से लगती है? अब क्वेश्चन किसी प्रकार से आपसे पूछ सकते हैं, वहाँ पर जरूरी नहीं है कि सिर्फ आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में ही पूछे, उसके साथ लगने वाले राज्यों से भी पूछ सकते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा पंजाब के रोपड़ से लगती है, तो राइट आंसर आ जाएगा आपका बिलासपुर। तो जो बिलासपुर जिला है उसकी सीमा जो है वो रोपड़ जिले से लगती है पंजाब के। फिर हिमाचल प्रदेश का कुल्लू जिला किन पांच जिलों से घिरा हुआ है, ये आपको राइट आंसर बताना है इसका। जो कुल्लू जिला है वो अन्य किन पांच जिलों के साथ और भी जुड़ा हुआ है, घिरा हुआ है, आसपास से घिरा हुआ है पांचों प्रकार से। राइट आंसर हो जाएगा आपका एक लाहौल स्पीति, दूसरा आपका आ जाएगा किन्नौर, तीसरा शिमला, चौथा आपका मंडी और पांचवा आपका कांगड़ा आ जाएगा। तो ये पांच जिलों से जो है आपका कुल्लू जिला घिरा हुआ है।
थर्टीन नंबर का क्वेश्चन आ जाएगा कि किस जिले की सीमा पंजाब के साथ जुड़ी हुई नहीं है? वो सीमा पंजाब के साथ लगती ही नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा आपका सिरमौर जिला। सिरमौर जिले की सीमा जो है पंजाब के साथ नहीं लगती है। फिर यहाँ पर right answer, sorry next question fourteen आ गया कि किस जिले की सीमा जम्मू कश्मीर राज्य को स्पर्श नहीं करती है? किस जिले की सीमा जम्मू कश्मीर को स्पर्श नहीं करती है? राइट आंसर होगा आपका कांगड़ा जिले की। कांगड़े जिले की जो है वो सीमा जम्मू कश्मीर के साथ कभी नहीं लगती। फिर क्वेश्चन है अगला आपका फिफ्टीन नंबर का कि हिमाचल के कौन से जिले की सीमा सिरमौर, उत्तराखंड, सोलन और मंडी के साथ लगती है? कौन सा ऐसा जिला है आपका? तो वो आ जाएगा आपका शिमला जिला। शिमला जिला की सीमाएं लगती हैं आपकी सिरमौर, उत्तराखंड, सोलन और मंडी के साथ जो है वो आपकी लगती हैं। यहाँ पर तीन आपके हिमाचल के ही राज्य हो गए, एक आपका बाहर का राज्य यानी उत्तराखंड हो गया। फिर यहाँ पर आ जाएगा आपका कि हिमाचल प्रदेश कितने अक्षांश पर स्थित है। पहले देशांतर पूछा हुआ था, अब अक्षांश पूछा हुआ है, तो लिख देना आप राइट आंसर वहाँ पर ऑप्शन में आप लिखेंगे तीस डिग्री बाईस से और तैंतीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश। ये आपको लर्न नहीं करना होगा, इसका कोई ट्रिक वगैरह नहीं है, ये आपको याद ही कर दीजिए कि तीस डिग्री बाईस से और तैंतीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश पर जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश स्थित है। फिर आज की वीडियो में थोड़ी छोटी वीडियो बनेगी, शॉर्ट वीडियो होगी आज की। बीस क्वेश्चन ही जो है वो कवर करेंगे स्टैटिक जीके के। कल ग्लेशियर्स वगैरह, माउंटेन्स वगैरह बताएंगे और एच पी एस एस सी में जितने मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस होते हैं वो आपको पेपर सेट लगाए जाएंगे। काफ़ी पेपर सेट है हमारे पास बीस तीस, वो सभी आपको जो है वो लगा दिए जाएंगे टाइम के साथ साथ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह आज की वीडियो का है कि कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में स्थित है। उत्तर भी पूछ लिया उन्होंने, बाकी आपका पूर्व भी पूछ लिया। अब पश्चिम की बात आ गई तो पश्चिम में आपका पंजाब होगा, ठीक है, पंजाब होगा आपका पश्चिम में। फिर बिलासपुर जिले की सीमाएं किस जिले को स्पर्श नहीं करती हैं? अब क्वेश्चन पूछा हुआ उन्होंने कि बिलासपुर जिले की सीमाएं किस जिले को स्पर्श नहीं करती हैं, तो आपको आना चाहिए इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सिरमौर। बिलासपुर जिले की सीमाएं सिरमौर के साथ स्पर्श नहीं करती हैं। फिर आपका आ गया हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है। सभी आपको पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण की नॉलेज हो गई होगी। तो उत्तराखंड जो है वो आपका आ जाता है दक्षिण पूर्व में। दक्षिण पूर्व में आपका राज्य आ जाता है उत्तराखंड, तो इसकी भी सीमाएं जो लगती हैं इनके साथ। फिर हिमाचल प्रदेश पंजाब की कौन सी दिशा में स्थित है? तो यहाँ पर घुमा फिरा के किसी प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पहले भी उन्होंने पूछा हुआ है कि कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में स्थित है। अब अगर पूछ लेंगे आपसे हिमाचल प्रदेश पंजाब की कौन सी दिशा में स्थित है, अगर दिशा पूछी हुई है, डायरेक्शन पूछी हुई है, राइट आंसर हो जाएगा आपका पूर्व। अगर यहाँ पर पूछ लेंगे कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में स्थित है, आ जाएगा पंजाब। और दिशा पूछेंगे, आ जाएगा पूर्व। हिमाचल प्रदेश पंजाब की पंजाब की पूर्व दिशा में स्थित है। तो ये आज की ज़बरदस्त सेशन के क्वेश्चन थे, ट्वेंटी क्वेश्चन जो कवर किए हुए हैं। कल या फिर माउंटेन के क्वेश्चन आएंगे या फिर ग्लेशियर्स के क्वेश्चंस या फिर रिवर्स नदियाँ वगैरह के क्वेश्चंस आएंगे। बने रहिए हमारे साथ, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो जो है वो आपको दी जाएंगी। सिर्फ HRTC Conductor में ही नहीं, ऑल कम्पिटेटिव एग्ज़ाम जो भी होते हैं उसमें आपके काम आ जाएंगे, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों। ठीक है, तो यहीं पर आज की वीडियो का समापन करते हैं। मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।